हर हर महादेव किसान बंधुओं, मैं लवकुश पाल एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल LKPAL खेती बारी में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम ना बात करेंगे कि अगर आपकी गेहूं की फसल में बालियां निकल गई हैं, लगभग आपके पूरे खेत में जो है कि बालियां पूरी तरह से निकल गई हैं, तो आपको एक स्प्रे करना है जो कि सस्ता है, लेकिन इसका रिजल्ट, इसका जो फ़ायदा है वो गजब का है, ज़बरदस्त फ़ायदा है। तो किसान भाइयों, इस स्प्रे के बाद आपकी गेहूं की पैदावार बढ़ने वाली है, अर्थात बढ़ जाएगी, क्योंकि इस स्प्रे के बाद का आपकी जो गेहूं की बालियां हैं वो बढ़ जाएंगी, दाना मोटा और वजनी होगा, पूरे बाली में दाना एक समान होगा, दाना चमकीला सुंदर होगा। तो किसान भाइयों, जो ये स्प्रे मैं आपको बताऊंगा, अगर आप उसको करते हैं, इसमें थोड़ा खर्चा तो आएगा, ज़्यादा भी नहीं आएगा, तकरीबन डेढ़ सौ से दो सौ प्रति एकड़ के हिसाब से खर्च आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यह वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, तो वीडियो को बिना भगाए आखिरी तक बने रहें। किसान भाइयों, गेहूं की बुआई से लेकर बालियां निकलते टाइम तक बहुत से प्रकार के उर्वरक किसान भाई डालते हैं और सभी लोग यही सोच कर डालते हैं कि अंत में हमें अच्छा पैदावार गेहूं की मिले। इसी बीच बहुत सारे कीटों का भी आक्रमण होता है। ये सब किसान भाई लोग आप करते ही हैं। जैसे बहुत से किसान भाई लोग डीएपी बुआई के टाइम पर डीएपी डाल के बुआई कर देते हैं। बहुत सारे किसान भाई npk 12 32 16 डालते हैं। मतलब जो उपलब्ध हो जाता है वो किसान भाई लोग डालते हैं। इसके अलावा कुछ स्प्रे भी किसान भाई करते हैं, npk 19 19 19, जैसे गेहूं की ग्रोथ बढ़वा नहीं हो रही है तो उन्नीस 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 का स्प्रे भी करते हैं और जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे भी करते हैं। तो जब आपकी गेहूं की बालियां निकल जाएं न किसान भाइयों, तो इस टाइम पर आपको जो है npk 0050 आता है, उसका आपको स्प्रे करना है। एक किलो प्रति एकड़ के हिसाब से इसका स्प्रे करें। ध्यान ध्यान रखिएगा, इसमें पचास प्रतिशत पोटेशियम है, तो पानी की मात्रा जो है आपको ज़्यादा रखनी है। अगर आप पानी की मात्रा कम रखें रख रहे हैं तो जो है कि आप आठ सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे करें। यहाँ पर इसका डोज जो है आपको कम रखना है, क्योंकि यह प्योर पोटेशियम है, तो इससे आपके गेहूं पर धब्बे आएंगे, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। पानी आपको बढ़ा कर रखना है, लगभग दो सौ लीटर पानी तो आपको रखना ही पड़ेगा एक एकड़ के लिए। तो किसान भाइयों, इस टाइम पर आपको इसका स्प्रे करना चाहिए। इसका खर्च भी खास नहीं है, डेढ़ सौ से दो सौ रुपये का खर्च आएगा। इससे आपको किसान भाइयों फ़ायदा ये मिलेगा कि जो बालियाँ निकलने के बाद गेहूं में आपका दाना भराव का काम शुरू होता है, तो उस टाइम पर फसल को केवल पोटेशियम की आवश्यकता होती है। पोटेशियम के अलावा फसल को किसी अन्य पोषक तत्व की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो यहाँ पर अगर पोटेशियम का स्प्रे कर देते हैं अपनी फसल पर, तो जो बालियाँ होती हैं उसमें आपने देखा होगा कि ऊपर की हिस्से में तो दाना मोटा और अच्छा बनता है, लेकिन नीचे वाली बाली के निचले हिस्से में दाना पतला, कमज़ोर, टेढ़ा और सिकुड़ा हुआ रह जाता है और कुछ बालियां तो खाली ही रह जाती हैं, उसमें दाना का भराव ही नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर पोटेशियम के स्प्रे के बाद ये किसी प्रकार, ये जितनी सारी प्रकार की समस्या हैं, ये किसी प्रकार की समस्या नहीं आएगी और आपके बाली में ऊपर से लेकर नीचे तक सभी दाने दाने एक समान बनेंगे और सभी दाना वजनी तथा चमकीला बनेंगे और तो और सभी बालियों में दाना भराव ठीक से होगा। तो इस तरह से आप इस स्प्रे के बाद अधिक गेहूं की पैदावार लेंगे। तो कुल मिलाकर किसान भाइयों, यदि आप इस टाइम पर npk0050 का स्प्रे करते हैं तो आपकी पैदावार बढ़ जाएगी, इसमें कोई शक नहीं है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए तथा ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास शेयर करिए ताकि वो भी इस जानकारी से अवगत हों। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो किसान भाई चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और घंटे वाले बटन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कीजिए ताकि ऐसे ही खेती बाड़ी से संबंधित जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहे। इस वीडियो में इतना ही। हर हर महादेव।